आज हम बनाएंगे सबको पसंद आने वाले पनीर के पराठे, लेकिन ये बहुत ही कम ऐसे मेहनत में, ना हमें आटा गूंदना है ना ही हमें घंटों की उसमें मेहनत करनी है। तो चलिए सुपर टेस्टी और Super soft ऐसे पनीर के पराठे हम बनाना शुरू करते हैं। लेकिन उसके पहले अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो llike ज़रूर करना और हाँ, Tasty Foods By Kavita को subscribe करना बिल्कुल मत भूलना। सो टेस्टी और Super soft ऐसे पराठों के लिए मैंने यहाँ पे एक बोल लिया है। बोल में 1 कप गेहूं का आटा डाला है और स्वाद अनुसार ना-, नमक डाल के उसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। उसी के साथ जो है यहाँ पे हमें 1.5 कप पानी लेना है और थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करके हमें उसका स्मूथ ऐसा बैटर बना लेना है। ये देखिए मैंने थोड़ा-थोड़ा डाल के यहाँ पे ऐसा बैटर जो है रेडी कर लिया है। तो चलिए इसे साइड में रखते हैं और अगली प्रोसेस की तरफ चलते हैं। उसके लिए मैंने एक बोल लिया है और बोल में 1 कप मैंने यहाँ पे पनीर लिया है। उसके साथ 1 टेबलस्पून के करीब मैंने यहाँ पे लाल मिर्च डाली है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर मैंने यहाँ पे ऐड किया है। उसी के, के साथ जो है धनिया पाउडर ऐड किया है 1 चम्मच और आधा चम्मच के करीब जो है मैंने यहाँ पे Garam Masala ऐड किया है। उसी के साथ इसमें भी स्वाद अनुसार नमक मैंने यहाँ पे ऐड किया है। ध्यान रखिए हम लोगों ने बैटर में भी नमक डाला है। उसी के साथ यहाँ पे मैंने थोड़ा Kasturi methi लेके क्रश करके डाल दिया है। क्रश करने से उसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। और पनीर को अच्छे से मैंने यहाँ पे सारे मसालों के साथ मिक्स कर लिया है। अब जो हम लोगों ने बैटर रेडी कर लिया था उसमें हम लोग ये पनीर का जो है मसाला ऐड कर देंगे और दोनों चीज़ों को हमें यहाँ पे अच्छे से हिला लेंगे। ये बहुत ही इजी ऐसी मेथड है, तो आप मिनटों में ये रेसिपी बन के रेडी कर सकते हो। और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा और जो है Kasturi methi यहाँ पे ऐड कर दी है। और अगर आपको लग रहा है बैटर थोड़ा सा गाढ़ा है तो आप थोड़ा Water डाल के एडजस्ट कर सकते हो। यहाँ पे मैंने एक तवा लिया है, तवा को थोड़ा Butter लगा के बाद में जो है 1 tbsp मैंने यहाँ पे बैटर ऐड किया है और उसे अच्छे से स्प्रेड कर लिया है। ये देख सकते हो आप यहाँ पे। और थोड़ा सा ऊपर से घी डाल के उसे अच्छे से हमें पकने देना है। यहाँ पे आप देख सकते हो उसका कलर चेंज हो चुका है। तभी हम क्या करेंगे, उसे दूसरे साइड से पका लेंगे। तो हम दोनों साइड से उसे अच्छे से ब्राउन होने तक पका लेंगे। हमारा जो है paneer paratha देखिए यहाँ पे बिल्कुल बन के रेडी हो चुका है ना, एकदम इजी सी रेसिपी। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करना और अगर अच्छी लगी तो llike करना बिल्कुल मत भूलना। मैंने यहाँ पे सॉस और मेयोनीज़ के साथ सर्व किया है।
आप इसे टिफ़िन में भी दे सकते हो या ब्रेकफास्ट के लिए आप बना सकते हो या फिर क्विक डिनर के लिए भी ये रेसिपी बहुत ही इजी इजी है। तो अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना और हाँ, सब्सक्राइब अगर नहीं किया है अब तक तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। मिलते हैं ऐसी इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। Till then bye.